अगर पंद्रे दिन में लोगों का प्लाइन वापसी नहीं हुआ गुंड़ागर्दी खतम नहीं हुई तो हम भारतिजिंता पार्टी के कारेकरताओं को कहराना नहीं कहीं भी जाने से कोई ने रोक पाएगा ये चेतावनी के साथ मैं बताये देखा रहा है कि जब गुजराथ में दंगा हुआ था वहां कि प्लाइज कर गए पहले संगीर सोम और मोजी साथ तुद्हान मंती जी उन्हें बाफिस करने तरे बाफिस पहले उन्हें बाफिस करने दंगा झमना की जुटाओ है जो मिली जूली तहजीव है जिसमें ये संतलक सात रहे हैं। वहाँ पर ये आग लगाने के यात्रा से निकले है। जो मैंने सूची दी है मेरे कार्यक ऱ्वारा पूं। sympathy पास के साथ में अधिन डियार की गई है। नमस्कार प्राइम टाइम में आज फिर केराना फिर इसलिए क्योंकी से लगातार सुलगाया जा रहा है आज बीजेपी के सदना से विधायक संगीत सोम ने केराना में हिंदूों की काथित पलायन को लेकर पैदल निर्भाय यात्रा निकालने की कोशिश की इखटा की गई इस भीड को सगीत सोम सदना से केराना तक ले जाना चाह रहे थे लेकिन दो किलोमीटर दूर ही इसे रोग दिया गया वे कहते रहे कि कानून का उलंगा नहीं कर रहे हैं लेकिन पाबंदियों के बावजूद शक्ति प्रदर्शन किया गया और रुकते रुकते राजसरकार को अल्टिमेटम भी दे दिया गया कि पलायन के लोगों को वापसी पंधरा दिन में की जाए नहीं तो सडक पर उतराएंगे तो बीजेपी का कहना है कि इस यात्रा से उसका कुछ लेना देना नहीं है बीजेपी के राजिक अध्यक्षकेश प्रसाद मौर्य का कहना ये भी था कि विदाय की निजी यात्रा थी कहराना कि बीजेपी के सांसत हुकुम सिंग का कहना था कि उन्हें ऐसी किसी यात्रा की जानकारी नहीं है बलाई हुकम सिंग हिंदू परवारों के पलायन के बयान से पलट गए हूँ लेकिन संगीत सोम इस मसले को छोड़ने नहीं वाले ये वही संगीत सोम है जो पिछले साल दादरी पहुँच गये थे जो संगीत ते कहा है उसे देखा जाएगा लेकिन ये गाय का मीट खाने वालों और गाय को मारने वालों से जुड़ा मसला है ये वही संगीत सोम है जो सुरेश रायना के साथ मुझफर नगर दंगो में आरूपी थे उन पर सामप्रदायक उनमाद भड़काने के लिए फर्जी विडियो सिर्कुलेट करने का आरूप लगा था ये वही संगीत सोम है जिसे 2013 अक्टूबर में मुझफर नगर दंगो के बाद नवंबर में चुनावी माहौल में आगरा में हुई रैली में स्टेज में सम्मानित किया गया था अलाकि नरेंद्र मोदी जो तब प्रदान मंत्री पत के दावाईदार थे स्टेज पर मौझूद नहीं थे लेकिन समानित किये जाने के दौरान स्टेज पर बीजेपी के वरिश नेता लाल जी टंडन और कलराज मिश्र मौझूद थे और यहाँ पर यह भी बता दें कि उसी दिन मुलायम सिंग यादव ने भी अपने बेटे मुख्य मंत्री अकिलेश यादव के साथ बरेली के इंटर इसलामिया कॉलिज के ग्राउन में रैली को संभोधित किया था जिसमें तौकी रजा मौझूद था इतिहादे मिलत काउंसिल का प्रमुक जो 2012 के बरेली दंगो का आरोपी था तो दंगे भढ़काने के आरोपियों के साथ राजनितिक दल लगाव बरकरार रखते हैं उसी तरह आज भी समाजवादी पार्टी ने सद्भावना यात्रा निकालने की कोशिश की साथ ही मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के चाचा शिफपाल यादव ने संगीत सुम के अल्टिमेटम पर कहा कि पहले 2002 के गुजरात दंगो के विस्थापित परिवारों को वापिस बसाया जाए तो कहराना का मुद्दा इस इलाके के नेताओं में वर्चस्व की लड़ाई भी बताई जा रही है कहराना के सांसद हुकम सिंग अपनी बेटियों को 2017 के चुनावी मैदान में उतारना चाहते है वो लिस्ट जो आई थी सामने हिंदू परिवारों की वो इसके एक तयार हिमानी जा रही है लेकिन संगीत सोम अपना दम खम भी दिखाना चाह रहे है साथी राश्य लोग दल के नेता अजीक सिंग ने भी हुकम सिंग पर अपनी बेटियों को राजनेती में लाने का जब आरोप लगा है तो जाट नेता पर हुकम सिंग ने पलटवार भी किया है आज ही कहराना गई बीजेपी के सांस्तो और कारेकरताओंने दल जो दल था उन्होंने अपनी रिपोर्ट राजपाल रामनाय को सौब दी है रिपोर्ट में कोई आकरा नहीं दिया गया लेकिन साफ क्या गया है कि एक विशेश वर्क का पलायन हुआ है विशेश समुदाय के अपराध्यों को संग्रक्षन दिया जा रहा है सीबिया जाँच इस मामले में हो रिपोर्ट की एक कॉपी केंद्रिय नित्रतों को दी गई है अब कहा ये भी जा रहा है कि केंद्रिय मंत्रियों को भी भेजा जा सकता है गौर्ट तलबे की कल ही पांच राज्यतिक दलों के सदसों ने कहराना का दौरा किया था जिसमें बीजेपी पर सांपरदायक माहौल बनाने का आरूप लगा था तो आज प्राइम टाइम में हम समझेंगे कौन नहीं चाह रहा है केराना में सम्प्रदायक माहल बनाना और कौन केराना से दारा में रहके हमने 1344 का उलंगन नहीं किया हमने कानुन नहीं तोडने का कम किया इसलिए यात्रा रोग दी गई लेकिन सर जिस तरीके से देखा गया है कि इतनी भारी तादाद में पुरिश लगी हुई यही थी और दुकाने वहाँ पर बंद थी और इसके साथ में धारा 144 लगी हुई थी तो आपको नहीं लगता है कि इस यात्रा के जरीए सद्भावना कम और लोगों के अंदर डर ज़्यादा पैदा होता है ने मुझे नहीं लगता चुकि हजारों कार्य करता आपने देखे है वो कितने प्यार से और कोई लोगों कोई प्रोब्लम नहीं होने दी हम सब कानून को मानने वाले लोग हैं और इस तरीके के यात्रा हैं सद्भावना की यात्रा होनीर चाहिए अच्छा मेसेज जाता है अच्छा सर्, आपको प्रशासन का नोटीस कल नहीं मिला था क्या आज आपने क्यों बीच में रोक दिया यात्रा मुझे नोटिस नहीं मिला आप मीडिया वालों के सामने उन लोगों ने मुझे नोटिस दिया है उस नोटिस का मैंने पालन करती हो अपनी यात्रा इस तक इतकी है यह भी का जा रहा है कि शीर्ष नेताओं ने आपको इस यात्रा को निकालने से मना किया था लेकिन आपने फि लोग caps करना हो में लगने दो में हैं सारे ही बीजेपी के थे यह की बीजे पीक करना है। तूमारे साथ खास मेमन आज मौजूद है भरतिन्द सिंग्ाय बीजेपी मेरट के हमारे साथ स्टूडियो में हैं। विनूद नेहोत्री वारिश पत्रकार हमारे साथ है, हमर उजाला से साथ ही आपको बता दे, मदुकर जेटली नेता समाजवादी पार्टी लखनों से हमारे साथ जुड़े हैं और साथ ही शरत प्रधान वारिश पत्रकार भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं. बारतिन जी बहुत शुक्रिया कि आप आए आपने समय निकाला संगीत सोम की आज जो ये कोशिश हुई है उसको आप कैसे देख रहे हैं केवल संगीत सोम ही नहीं साब हर पार्टी में लोग तंत्र में आप किसी भी व्यक्ति को या नीता को अपने हिर्दे की बात कहने से नहीं रोक सकते चाहे वो आजम खान हो जब ये इतना बुरा कांड हुआ था बदाईयों में तो आजम खान साब ने कहा था कि आपने मेरी भैंसों को क्वीन विक्टॉरिया से विज़ादे प्रसिद कर दिया है चाहे वो इमरान मसूद हो कांगरिस के उन्हाने जाने क्या क्या अनाफ शना हमारे प्रधान मंत्री प्रतियाश्य और इस समय हमारे प्रधान मंत्री के बारे में कहे हैं तो ये जो बेकार की बाते कहते हैं ये लोग निश्य थी इन्हें अपने दल की कोई योजना या नीती के अंतरगत नहीं कर रहे हैं अपने मंद से कर रहे हैं मैं कलीक शेत्रिकार आले गाजियापाद में था और वहाँ पर काफी देर तक मैं अपने वरिष्ट संगेटन मंतियों के पास बैठा था नेताओं के पास बैठा था वहाँ पे कोई भी ऐसा निर्देश नहीं था तो कोई विदायक अगर जाना चाहे तो यह उसकी निजी इच्छा है सर अगर निर्देश नहीं था फिर भी क्या अपने जो शेष्ट नेताओं के विदायक सुनते नहीं यह स्थिती आ गई बीजेपी के लिए जैसे मैंने कहा कोई निर्देश नहीं था कि आप जाएं तो यह पार्टी की नीती नहीं है अगर कोई विदायक या कोई नेता या कोई भी व्यक्ति चाहता है कि वो कोई विशे रखे और प्रेस चाहती है कि वो इसे एक मुद्दा बना दे और विपक्ष के लोग मिलके इस पर चर्चा करें तो इसमें पार्टी की कोई गलती नहीं है और मेरा मानना है कि आजम खान ने कुईन विक्टॉरिया से जो तुलना की इसे मौके प्यार जब दो दलितों की हत्या होई थी नाबालिक बच्यों की हत्या होई थी तो मैं तो ये सोचता हूँ कि कम से कम एक सुशिक्षिट युवा मुक्यमंद्री तो ऐसी बात नहीं कह सकते हैं अगलेज यादव की इसमें हाँ तो नहीं होगी साथ साथ वो बिल्कुल सही बात है लेकिन इस समय अगर हम देखें कहराना का जो ये मसला हुआ संगीत सोम कहते हैं वो एक अल्टिमेटम दे रहे हैं प्रशासन को वो कह रहे हैं ठीके मैं आज जाली नहीं निकालता हूँ जो भी पाबंदियां इसलिए या मुझे कोई जो भी कारण रहा हूँ उस वर्चस्व की लड़ाई में उस पर आऊंगी लेकिन वो एक अल्टिमेटम देते हैं एक वर ये कह रहा है कि भाई ये खौफ पैदा करने की कोशिश है ये धंकी देने की कोशिश है खौफ और धंकी जो दी जाती है कोई भी काम बिना किसी फायदे के नहीं किया जाता खौफ और धंकी तो उन लोगों को दी गई जो अपना घर बार छोड़के पले आयन कर गए वो लोग कौन थे निश्चिद वो लोग वो थे जिनके पास कुछ धन था खौफ तो वो कौन थे? वो व्यापारी थे मेरे पास लिस्ट मौजूद है मैं आपको नाम पढ़गर सुनासकता हूँ व्यापारी कौन होते हैं हमारे देश में? जादेतर जैन हैं बनिये हैं अब यह दो एक क्योंकि वो जैन और बनिये हैं इस वजे से उनके खिलाफ कारवाई हो रही है अगर आप ऐसा मानना चाहते हैं तो मान लीजे मगर बात ये है कि कानून विवस्ता ठप हो गई है जो धनाड्ये लोग हैं जिनके पास थोड़ा बहुता पैसा है थोड़ा बात वा कारोबार है जो अपनी दुकान चला रहे हैं मकान चला रहे हैं गुड़ बनाने की किसी ने अपना लगाया है थोड़ा सा कारोबार उन्हें परेशान करा गया उनके बयान है मेरे पास और ये BJP के बयान नहीं है, ये ZTV ने जो जारी करा है, वो कागज है मेरे तो आप किसी, मैं आप से तमाम लोग अपनी रिपोर्ट करते हैं, तमाम लोगों के अपने कारण हो सकते हैं रिपोर्ट करने के मैं उस पे नहीं जाऊंगी, आप लोगों तो खुद गए, आप लोग कारेकरम किया था, तब BJP के जो हुकम सिंग है, वो पलट गए थे अपनी बात से, वो उसको अपरात से जोड़ रहे थे, उन्होंने का गलती हो गई कि मैंने हिंदू शद का इस्तमाल किया, आज फिर जिस तरह से रिपोर्ट देखी जाती है, क्या हम माने कि BJP का स्टैंड इस पे फिर एक हार्डनिंग उस्टैंड देखा जा रहा है केराना पर, कि नहीं उस बात पे हमें टिके रहना है, और तब ही संगीत सोम का इस तरह से प्रदेशन वो करता है, भले ही उकुम सिंग ना करें। पुली रंगदारी हो रही है, यह जो वसूली हो रही है, यह जो हफ्ते चल रहे हैं, यह सब को मालूम है, मुकीम काला जेल में बंद है, और उसके बड़े निकट संबंद हैं, जो लोग इस समय सत्ता में हैं, वो उस जेल में बंद अपरादी से उसके बड़े निकट संब लगता है और भले लोगों से हफ्ता वसूली करने लगता है ये हो रहा है ये चर्चा हम लोग कट चुके और इसमें हमारे हिंदू समाज के लोग भी इन अपराधित तत्व में मौझूद है जो उसका राइट हैंड मैंने वो है तमाम हमने रिपोर्ट उस पे की अब हम इसी पर आगे बढ़ेंगे समाजवादी पार्टी के हमारे साथ मौझूद है मधुकर जेटली मधुकर जेटली जी बीजेपी अगर रैली निकालती है कोशिश करती है तो समाजवादी पार्टी भी करती हाला कि वो तो बिल्कुल दिखाई भी नहीं देती नदारत रहती है तो ना तो भारती जंता पार्टी को इजाज़त दी गई सरकार द्वारा और ना ही समाजवादी पार्टी को इजाज़त दी गई सरकार द्वारा कि कोई भी रैली निकाली जा सके जो भारती जंता पार्टी के लोकल एमेले हैं जिनोंने उस कार को वहाँ पर करने का प्रयास किया और वो बाद में असफल हुआ उसका कारण ये था कि वो जहां से रैली निकाल रहे थे वो एक विशेश आबादी का शेतर था वहाँ पर रैली को रोकना जुम्मे का दिन था आज नमाज का समय था वो संभव अगर नहीं था तो उनको थोड़ा दूर पर जा करके रोक दिया गया और ये सब काम कुल मिला कर आधे घंटे से कम के अंदर हो गया प्रश्टी ये है कि जो श्री हुकम सिंग जी ने अपनी सूची दी उसके बाद में वो अपनी सूची पे स्टैंड नहीं कर सके उन्होंने अपनी सूची को विड्रॉ कर लिया बाद में कहा कि हम जो है वो अपने एक और पार्टियों का पांच दलों का दल गया उसने जा करके वहां पर पता करा पता करने के बाद में उनकी भी रिपोर्ट आनी बाकी है उनका कहना ये था कि ये जो सब चीजें हुई है ये सब टोटली बिल्कुल नेराधार आरोप लगा रहे है मेरा मूल प्रशन ये है निदी जी कि हुकम सिंग जी पिछले 20 वर्षों से उस शेतर के विधायक है और अब वो संसद हैं तो क्या ये तथ हुकम जी के संग्यान में अभी 2016 में मई जून के महीने में आया और क्या ये जो तत्य अभी आया और इसकी जाच कराई गई जिसमें ये पाया गया कि लोग 20 वर्षों से पलायन कर रहे हैं उसके कारण बिन है और अगर विकास का आभाव था तो क्या हुकम सिंग जी की जिम्मेदारी आइजम नेता या वहां के विधायक के रूप में उस शेतर का बेरोज़़ारी दूर करने की अगर आप उस लिस्ट का जिकर कर रहे हैं आपको याद है सोंबार को भी हमने केराना पर चर्चा की थी और आप ही मेरे गैस थे आप ही आये थे और आपने मुझे एक फैरिस दिखाई थी 119 नामों की सूची दिखाई थी कोई सूची सामने नहीं आई समाजवादी पाटी की तरफ से सिर्फ टीम की एक रिपोर्ट आई उसमें कुछ भी नहीं है सूची जो है नहीं सूची जो है सरकार पूरी तरह से जाच करा रही है 119 लोगों के बाद में 56 लोगों की जाचे और हो गई है और जब सूची कंप्लीट हो जाएगी निदी जी एक तर्थ को जाच करने के लिए उसके साथ में जुड़े हुए बहुत सारे तर्थों की जाच की जाती है वहाँ पर 15, 10, 8, 7, 9 लोगों से पूच्टात की जाती है और सारे फैक्स घटा करने के बाद में वो 346 और 60 के जो बागी नाम दिये गए है वो सारी सूचियां कंप्लीट हो रही है आपकी सूचि की इंतार रहेगा क्योंकि BJP की सूचि पूरी पहुची नहीं है और जो रहले कि अपकी भी पहुचे की नहीं आएगी